संसार में सबसे अधिक गोवंश की नस्लें और गोवंश की संख्या भारतवर्ष में पाई जाती है। इसीलिए भारतीय संस्कृति में गोवंश का एक अभिन्न अभिन्न महत्व है, उसकी एक महिमा सदियों सदियों से रही। अंग्रेजों ने इस बिंदु को भली भांति समझा और उन्होंने सबसे पहले जो संस्कृति के ऊपर जो आघात किया वो गोवंश की नस्लों के ऊपर, उनको तोड़ने का जो उन्होंने प्रयास किया। कत्ल खाने यहाँ पर खुलवाए गए ताकि अच्छे और जो श्रेष्ठ जो सांड थे उनका कत्ल करवाया जा सके, ताकि नस्ल विकास और नस्ल संवर्धन का जो कार्य वर्षों वर्षों से जारी था वो ठिठक जाए, वो रुक जाए। और हरियाणा प्रदेश की इतनी श्रेष्ठ जो गोधन है, फुर्तीली और शक्ति से लबालब, इसको भारी मात्रा में ट्रेनों में चढ़ा करके और कलकत्ता, बम्बई जैसे महानगरों में ले जाया गया, जहां भारी मात्रा में इनका वध हुआ, इनको हाथों में कटवाया गया। तो तो Yaduvanshi जो गौशाला है वो पूरी तरह से समर्पित है हरियाणा नस्ल के विकास के लिए। और उसमें आज जो हम वीडियो कवर कर रहे हैं ये Shyama, Shyama इस गोधन का नाम है Shyama वन, क्योंकि एक और जो Shyama Yaduvanshi Gaushala में जो आई उसका नामकरण किया गया Shyama टू। तो उसके दूध के भरे पूरे और मजबूत जो कूप हैं, अगले कूप ज़्यादा भारी और गैप आप देख सकते हैं और मजबूत थन, तो काफ़ी अच्छी श्रेष्ठता आज हमें इस नस्ल में या इस Shyama रंग की जो गोधन है इसमें देखने को मिल रही है। प्रयास जो किए जा रहे हैं कि निरंतर इनको एक अच्छा स्वच्छंद वातावरण दिया जाए, खुला वातावरण दिया जाए जिसमें ये खेलें, कूदें, नाचें, मचलें, ताकि न केवल ये तनाव रहित रह पाएँ, लेकिन गर्भावस्था में जो बच्चा पल रहा है वो भी पूरा शक्ति से शक्ति लिए हुए इस सृष्टि में आए, इस धरती पर आए। तो Shyama को यहाँ पर देख सकते हैं, Shyama वन नामकरण इसका किया गया है। आहार आहार जो प्रबंधन है वो काफ़ी अच्छा इसका किया गया है। सातवें, आठवें, नौवें महीने में जो कुछ घी तेल जो देना चाहिए वो उसे दिया गया है। और मैं यहाँ पर एक जानकारी और देना चाहूँगा, 24 अप्रैल 2020 का इसका गर्भधारण शक्ति नाम के नंदी से करवाया गया था।
तो अक्सर जो एक भ्रांति हमारे मन में है कि नौ महीने पूरे हो गए, गायें ज़्यादा ऊपर ले रही है दिन, तो ऐसा कतई नहीं है। बड़े बुजुर्ग जो कहते थे नौ महीने पच्चीस दिन, फिर सुन लीजिए, नौ महीने पच्चीस दिन तक देसी जो गाय है, भारतीय मूल की जो देसी गोवंश है, वो आराम से लेती है। तो Shyama जो कि चौबीस चौबीस जनवरी 2021 को अपने नौ महीने पूरे कर चुकी है, तो वहाँ से लेकर के आज तक के जो दिन हैं वो आप जोड़ लीजिए, तकरीबन तकरीबन 26-27 दिन ये ऊपर ले चुकी है। नौ महीनों में, नौ महीने प्लस 26 और 27 दिन आराम से ले चुकी है। और यहाँ पर एक जो जो मुख्य उद्देश्य है कि गायों का अच्छा आहार प्रबंधन किया जाए ताकि गर्भ से ही जो नस्ल है वो अच्छी ऊर्जावान, पूरी शक्ति से भरी पूरी आए और गोधन का ज़्यादा से ज़्यादा प्राकृतिक गर्भाधान करवाया जाए। प्राकृतिक गर्भाधान में जब नंदी से मिलन करवा करके और जब ये बच्चे को जन्म देती हैं तो वो पूरी सृष्टि को तृप्त कर देने वाली ऊर्जा के साथ जन्म लेता है। जबकि आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन, कृत्रिम गर्भाधान, जिसके नाम में ही शब्द आगे जुड़ा हुआ है कृत्रिम, आर्टिफिशियल जो चीज़ है वो कभी भी नेचुरल जो चीज़ है प्रकृति को कभी भी उसकी होड़ नहीं कर सकती है। तो मैं यहाँ पर फिर पुरजोर कहना चाहूँगा, जीवन में आप कभी भी कहीं पर भी अटक जाएं तो एक बार उस चीज़ का समाधान प्रकृति में देखें कि अगर हम नहीं होते या मानव हस्तक्षेप नहीं होता तो गाय किससे गर्भ धारण करवाती, क्या एआई से या फिर सांड से। ये आज हमें अत्यंत आवश्यक है कि हम चिंतन करें, विश्लेषण करें कि गाय का प्राकृतिक गर्भाधान कितना कितना ज़्यादा ज़रूरी है। ब्रह्म ऊर्जा, चेतन ऊर्जा जो गोधन में और जो बच्चे में जो बनती है वो सिर्फ तभी बनती है जब आप उसका संसर्ग, प्राकृतिक जो क्रीड़ा है, सो जो संसर्ग क्रीड़ा है उससे उसका मिलान करवाएं। तो Shyama गोधन को यहाँ पर देख सकते हैं। मैं फिर जो प्रसव का जो समय है उसके बारे में भी युवा साथियों को ख़ास तौर पर संदेश देना चाहूँगा, किसी भी तरह का गोधन के साथ उस समय उसको ज़्यादा तनाव में न रखें। Shyama को सिर्फ इसलिए बांधा गया है ताकि वो दूसरी गायों के साथ घुस करके या उनके कहीं ना कहीं गोबर या गोमूत्र जहाँ पर कर रखा है उस जगह पर जा कर के बच्चे को न जन्म दे, ताकि कई बार बच्चे को भूलने की या फिर बच्चे को अपनाने की ये समस्याएं आ जाती हैं। तो जो भी गोधन आपकी है उसको सबसे पहले प्रसव के समय अपने झुंड से अलग ज़रूर कर दें, अलग ज़रूर कर दें।
तो अलग करने के बाद जो कन्वल्शंस होते हैं, जो दर्द, प्रसव के जो दर्द शुरू होते हैं, आप थोड़ा सा लंबी रस्सी करके या लंबी बेल करके बांधें और उसको अपने आप उस दर्द और जो मातृत्व प्रेम उसके बाद जो उमड़ करके बच्चे के प्रति आता है, वो दर्द उसको सहने दें, क्योंकि प्रकृति ने ये करने की शक्ति उसे दी है। तो Shyama वन जो है, शक्ति से गर्भित जो हुई थी, उसने ये देखें नन्हे काफ को जन्म दिया है, अपने आप जन्म दिया है। किसी भी तरह का खुर खींचने का या पकड़ के खींचने का इस तरह का कार्य न करें। अगर आप ये सिद्धांत अपना पाए तो गाय को जेर डालने में सुगमता अवश्य होगी। आज भारतवर्ष में 20 से लेकर के पंद्रह से लेकर के 20 प्रतिशत जो पशुधन है, गोधन है, वो सिर्फ ब्याने के बाद जेर न डालने की वजह से ख़राब हो जाता है। या तो जेर डालता नहीं है या फिर डालने के बाद कुछ न कुछ अवशेष उसके रह जाते हैं, जिसकी वजह से बच्चादानी में तमाम तरह की मवाद, तमाम तरह की जटिलताएं आती हैं, फिर वो गर्भ धारण नहीं कर पाती हैं या फिर हीट में आने में उन्हें काफ़ी समय लग जाता है। तो ऐसा आप ज़रूर करें, माँ और बच्चे को पूरा एक एकांत माहौल दें, दूसरी गायों को दूर रखें, ताकि माँ और जो नवजात शिशु है वो जन्म के तुरंत बाद का जो समय है वो ज़्यादा से ज़्यादा अपनी माँ के साथ बिताए। तो ममत्व है, जो अटैचमेंट है, वो गोधन की अपने बच्चे के प्रति बढ़ जाती है। ये देखें, चाट करके साफ करने दें, जो भी शरीर से जुड़ा हुआ जो भी झिल्ली हैं या जो भी प्रसव के जो द्रव हैं, जो फ्लूइड निकलते हैं, उसको चाटने दें। इसमें किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। मैं फिर पुरजोर बताना चाहूँगा। तो ये देखें, Shyama गोधन नन्हे बच्चे के साथ समय बिताती हुई और चाट करके, और जो भी झिल्ली विल्ली लगी हुई हैं या जो फ्लूइड, ये देखें नीचे अगर आप देख पाएंगे तो बच्चे के नीचे प्रसव के जो द्रव हैं वो भी हैं, और उसको भी चाट करके अगर खाना चाहे गाय, कोई आपत्ति नहीं। तो Yaduvanshi Gaushala में जहाँ पर एक मुख्य उद्देश्य है कि न केवल शुद्धता के साथ बच्चा हरियाणा नस्ल का पैदा हो, लेकिन उसमें वो शक्ति जो पुराने समय की थी, जो हमारे बड़े बुजुर्गों के समय जो इस नस्ल में शक्ति हुआ करती थी, वो शक्ति के साथ इस नस्ल को हम दोबारा से जीवित करें, दोबारा से खड़ा करें। तो यहाँ पर ये देखें, Male calf को जन्म दिया है और नर बछड़े को जन्म दिया है, और नर बछड़े का यहाँ पर वजन करते हुए तकरीबन तकरीबन 20 20 किलो के आसपास वज़न हमें इस नन्हे काफ में देखने को मिला। और जन्म के समय उसका क्या बॉडी वेट है और वो कितने समय में अपने बॉडी वेट को 10 गुना करता है, 10 गुना, ये सिद्धांत जो है 10 गुना का, ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो 20 किलो का जो गर्भ से जो बच्चा बाहर आया है, ये अति आवश्यक है कि उतना ही तकरीबन 20-25 लीटर के आसपास गरम गुनगुना पानी और उसमें राख, इस चीज़ को आप बार-बार याद करें कि राख, 2 किलो राख गाय के कंडों से बने, गोबर के कंडों से बने राख की आपको पानी में घोल करके और बच्चा जैसे ही गर्भ से बाहर आता है तकरीबन 20 किलो के आसपास, उसको तुरंत गाय के पिलाया जाए ताकि जो वज़न बाहर आया है उतना ही द्रव उसके अंदर आ जाए। क्योंकि गाय जब बच्चे को जन्म देती है तो उस समय शरीर में से काफ़ी काफ़ी फ्लूइड्स बाहर आते हैं, काफ़ी लिक्विड बाहर आता है, काफ़ी पानी बाहर आता है पेशाब आदि के माध्यम से, गोमूत्र आदि के माध्यम से। तो इतना उसको पिला दिया जाए, शर्तिया आपकी गोधन जेर गिराएगी। और 20 लीटर राख वाला पानी पिलाने के बाद उसमें 2 चम्मच आप हल्दी मिला सकते हैं, 2 चम्मच आप उसमें अजवाइन मिला सकते हैं, 2 चम्मच मेथी पिसी हुई, इस तरह की चीज़ें मिलाएं ताकि वो एंटी एंटीसेप्टिक का भी उसके अंदर काम करें। 2 चम्मच चाय पत्ती भी मिला सकते हैं। और उसके बाद Shyama को यहाँ पर मूंगफली का जो सूखा चारा है वो दिया दिया गया है। तो ये जो बछड़ा आप देख पा रहे हैं, इसके लिए पूरा एक साल मेहनत की गई है। शक्ति जो है, जो सांड है, जो नंदी हैं और Shyama वन जो है, दोनों ही श्याम रंग में हैं। और जो अमर बलिदानी भाई राजीव दीक्षित ने जो कहा था कि श्याम रंग या काला रंग मजबूती का प्रतीक है, तो दोनों का मिलन करवा करके और इस बछड़े को इस सृष्टि में लेकर के आए हैं। जब Shyama वन को यहाँ पर लाया गया था उस समय एचएफ का बछड़ा इसके नीचे था। तो श्रेष्ठ गोधन न केवल श्रेष्ठ रहें, लेकिन श्रेष्ठ अगर उनसे बच्चे चाहते हैं तो वो अच्छे हाथों में जाएं या अच्छे आंगन में जाएं या अच्छे गोपालकों के पास जाएं। तो ये जो बछड़ा है, और Yaduvanshi Gaushala में जो एक प्रैक्टिस है कि बॉडी वेट, जो भी बच्चा या बच्ची जन्म लेता है उसका बॉडी वेट किया जाता है, कितने वजन भार के साथ वो इस सृष्टि में आया है, और उसका हाइट, उसकी लंबाई, लंबाई चौड़ाई, ऊंचाई, ब्रीड कैरेक्टर्स हैं, वो भी एक बार अपने रिकॉर्ड में लिख लिए जाते हैं। तो लंबाई और ऊंचाई। और जो एक सिद्धांत है कि 10 महीने में नवजात शिशु का जो वजन है उसके 10 गुना अगर कोई बच्चा छू लेता है तो वो एक श्रेष्ठ गाय या श्रेष्ठ नंदी के तौर पर विकसित होगा। और उसके लिए आवश्यक है कि वो अपनी माँ से भरपूर भरपूर कोलेस्ट्रम प्राप्त करे। तो ये देखें नन्ना जो बच्चा है, ये देखें इसकी लंबाई यहाँ पर नापते हुए किसी भी प्रकार की जो इसकी जो नाभि है नीचे जो लटक रही है उसको काटा नहीं जाता है। टिंचर आयोडीन लगाएं, धागे से बांध दें, फलाना टिन का कोई आवश्यकता नहीं है। बस उसके नीचे कीचड़, गंदगी और गंदा गंदा जो एटमॉस्फेयर है आसपास और जो गंदा बैक्टीरिया ना हो, बस इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। तो Shyama टू Shyama टू को यहाँ पर देख सकते हैं। अभी जो गोधन दिखाई गई वो Shyama वन थी और ये Shyama टू। तो जैसा कि मैंने बताया कि Yaduvanshi Gaushala का एक उद्देश्य है कि इनको प्राकृतिक एक वातावरण दिया जाए जिसमें एक खुश, अपने आप को हर समय खुश महसूस करें। तो Shyama टू ने भी आ, कुछ दिन पहले ही आ, जो Yaduvanshi Gaushala में जो राजा सांड है, स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं, उसकी एक बछड़ी को जो जन्म दिया है। तो नस्ल संवर्धन का जो ये कार्यक्रम है ये अपनी जोर पकड़ता हुआ। और Shyama वन जो है, ये देखें, ये देखें, आ, किसी भी नील गाय जैसी क्रियात्मक ऊर्जा लिए हुए जो Shyama वन है। मैंने फिर कहा, न केवल नस्ल को उसकी शुद्धता के साथ स्थापित करें, लेकिन उसको उस शक्ति के साथ भी स्थापित करें जो शक्ति इनमें हमारे बुजुर्गों के समय हुआ करती थी, पुराने समय में जो हुआ करती थी। तो उसलिए उसके लिए आवश्यक है गोचर भूमि, गोचर भूमि का होना। ये देखें, और यहाँ पर देख सकते हैं शक्ति नंदी महाराज जो हैं, ये गोचर में पूरे दिन व्यायाम करते हैं, बालू रेत के टीलों में टक्कर मारते हैं, घूमते हैं, ताकि जो इनको एक पूरा तनाव रहित वातावरण जो देने का जो एक हमारा प्रयास है, ताकि इनकी अच्छी अच्छे बीज तैयार हों, अच्छी वंश भारतवर्ष में आए। ये 24 अप्रैल 2020 की वो वीडियो है जब आ, हमने बचा करके रखी हुई थी, जब Shyama वन का शक्ति से प्राकृतिक गर्भाधान हुआ था। और ये देखें उसका परिणाम, ये देखें उतना ही अद्भुत जो एक इंतज़ार का जो फल प्राप्त हुआ वो इस बछड़े के रूप में हुआ। तो आशा करते हैं कि पूरा दूध, और मैं यहाँ पर एक विशेष सूचना और देना चाहूँगा, नवजात बच्चे को तीन समय दूध पिलाएं, भरपूर दूध पिलाएं, भरपूर दूध पिलाएं। एक, क्योंकि छोटा पेट होता है, इतना ज़्यादा स्टॉक ये पेट में नहीं कर पाते हैं। एक जब ब्याने के तुरंत आधे घंटे के अंदर अंदर हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा दो घंटे के अंदर अंदर उसको भरपेट कोलेस्ट्रम पिला दें ताकि उसका लीवर पूरा मज, मजबूत हो जाए। तो यहाँ पर देख सकते हैं नन्हे बच्चे को भरपूर कोलेस्ट्रम पिलाया गया है, पिलाया जाता है और न केवल दिन में एक या दो बार पिलाया जाता है लेकिन तीन बार, और अगर संभव है तो चार बार, पाँच बार, जितनी बार वो पीना चाहे उसे पिलाएं। तो समय निकाल करके और Shyama वन को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।